इससे पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया, इसमें हमने surds का कंप्लीट इंट्रोडक्शन दिया, यानी surds की डेफिनेशन क्या होती है, surds में जो रूट के अंदर जो वैल्यू लिखे होते हैं वो कौन से वैल्यू हो सकते हैं, रेशनल हो सकते हैं, इरेशनल होते हैं, या रूट पे जो वैल्यू लिखी होती है टू थ्री फोर वो कौन से हो सकते हैं, वो इंटीजर होंगे या फिर पॉजिटिव इंटीजर होंगे। ये कंप्लीट इंट्रोडक्शन उसके बारे में बताया। साथ में उन्हें हम बोलते क्या है, रेडिकल बोलते हैं कि रेडिकेंड बोलते हैं, ये सब कुछ हमने कंप्लीट इंट्रोडक्शन बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे Simple Surd क्या होता है। Simple Surd यानी कि उसे हम ये भी बोल सकते हैं मोनोमियल सर्ड। मोनोमियल मतलब mono means one, mial means term, यानी कि जिसमें ओनली वन टर्म होंगे, जिसमें क्या होंगे, ओनली वन टर्म होंगे, वो क्या बोलेंगे उसे हम Simple Surd या फिर मोनोमियल surds. अब हम पहचान कैसे करेंगे इसमें सिंपल मोनोमियल है या फिर बाइनोमियल है। तो मोनोमियल मतलब उसमें कोई भी प्लस और माइनस का साइन आपको नहीं दिखेगा, प्लस और माइनस का साइन आपको नहीं दिखेगा। जब भी अगर प्लस माइनस का साइन ना दिखे तो समझ लीजिए वो मोनोमियल है यार, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो root three, root five, three, cube root seven, fourth root ten और यहाँ पे under root forty five, under root twelve, under root sixty six, ये सब अलग अलग है, कॉमा करके यहाँ पे लिखे हुए हैं, अलग अलग है, ठीक है। Two root two under root three, अब देखो टू अंडर रूट थ्री यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये यहाँ पे दो नंबर ना देखना, ये नंबर भले दो लेकिन के बीच प्लस माइनस नहीं है, तो ये एक वन टर्म के रूप में ही फॉर्म होगा, ठीक है। अगर हाँ यहाँ पे ये लिखा होता है two plus under root three, तो इसमें कितने टर्म हो जाते हैं, तो यहाँ पे दो टर्म हो जाते हैं, तो इसे सिंपल Simple Surd नहीं बोलते या मोनोमियल नहीं बोलते, इसे क्या बोलते हैं, बाइनोमियल भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्लस लग गया तो एक ये टर्म हो गया, एक ये टर्म हो गया। अगर प्लस नहीं है तो वो क्या है, सिर्फ सिंपल एक ही टर्म होगा। आप सबने अलजेब्रा में भी ऐसा पढ़ा होगा, ऐसे लिखा है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स को क्या बोलते थे, एक ही टर्म तो बोलते थे। अगर मान लीजिए x जगह पे ये मान लीजिए अंडर रूट थ्री है और थ्री की जगह पे ये टू है मान लीजिए, तो वो थ्री एक्स क्या है, एक ही टर्म। अगर लिखा हो थ्री एक्स प्लस फोर, तो यहाँ पे कितना टर्म, एक ये वाला टर्म और एक ये वाला टर्म, तो यहाँ पे कितने हो जाएंगे, दो टर्म। तो ये चीज ध्यान रखना कि टर्म मतलब अगर उसमें प्लस माइनस है उसी के अकॉर्डिंग बता सकते हैं उसमें कितने टर्म है। अगर प्लस माइनस नहीं है तो सिंपल क्या है, सिंगल टर्म है। ऐसे सेवन क्यूब रूट टेन, तो सेवन है और क्यूब रूट टेन है, तो दो टर्म नहीं है क्योंकि इसमें प्लस माइनस कुछ नहीं है, तो इस सब सिर्फ और सिर्फ सिंगल टर्म है। तो Simple Surd के पास एक ही है कि इसमें ओनली वन टर्म होते हैं। अगर इनको आप क्लासीफाई करें कि Simple Surd को अगर हम क्लासीफाई करें तो इसमें Pure Surd भी हो सकते हैं और Mixed Surd भी हो सकते हैं। अब Pure Surd क्या होते हैं वो समझना होगा। Pure Surd लोगों को बहुत कंफ्यूजन है कि Simple Surd और Pure Surd में डिफरेंस क्या होता है, तो बहुत कंफ्यूजन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप आसानी से समझ जाएंगे कि डिफरेंस क्या होता है। Pure Surd का लिखा which are completely irrational, या फिर और डेफिनेशन पढ़ते हैं, लिखा है can not be simplified, यानी कि जिनको और हम सिंप्लीफाइड नहीं कर सकते, जिनको और सिंप्लीफाई नहीं, यानी उनको और सॉल्व नहीं कर सकते, और सॉल्व नहीं कर सकते, यानी कि उनको और सॉल्व नहीं किया सकता, वही क्या कहलाते हैं, Pure Surd कहलाते हैं। जैसे कि अंडर रूट थ्री को क्या हम और सॉल्व कर सकते हैं, नहीं सॉल्व कर सकते, यानी कि वो रूट के अंदर, अब इससे रूट से बाहर कोई वैल्यू नहीं जा सकती, क्योंकि अंडर रूट थ्री थ्री से अब छोटा किसी को स्क्वायर हम नहीं बना सकते।
जैसे कि अंडर रूट फाइव ये कंप्लीट सर्ड है यानी कि Pure Surd है, ये अंडर रूट सेवन या क्यूब रूट टेन, ये सब नंबर बाहर नहीं जा सकते, तो ये Pure Surd है। अब कौन ऐसे होते कि जो हाँ सिंप्लीफाई कर सकते हैं, उसका भी तो एग्जाम्पल देना चाहिए। हाँ एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कि under root forty five, under root forty five अगर हम इसको सॉल्व करें तो इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे? हम इसको लिख सकते हैं नाइन इंटू फाइव, क्या लिख सकते हैं nine into five, nine five ज़ा फोर्टी फाइव। अगर हमें पता होगा कि थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन। अच्छा एक चीज और बता, अगर हम surds को अच्छी तरीके से सॉल्व करना चाहते हैं तो हमें स्क्वायर्स आने चाहिए और क्यूब भी आने चाहिए, तभी हमें पता चल पाएगा कि नाइन किसका स्क्वायर होता है, तभी हम उसको बाहर ले पाएंगे। ठीक है, तो ये चीज आपको समझना होगा, यानी कि ये के लिए मुझे जो बेसिक आना चाहिए वो बेसिक हमारा है कि स्क्वायर्स आने चाहिए और क्यूब्स आने चाहिए, ताकि हम उन्हें बार बार मुझे सोचना ना पड़े कि किसका स्क्वायर या किसका क्यूब है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थ्री का स्क्वायर है, इसको लिख सकते हैं नाइन को इंटू फाइव लिख सकते हैं। अब यहाँ पे जो स्क्वायर नंबर है, यहाँ पे क्योंकि स्क्वायर रूट है तो ये बाहर नंबर आ जाएगा, तो आ जाएगा थ्री रूट फाइव। अब देखो ये सिंप्लीफाई हो गया ना, under root forty five simplify होके क्या हो गया, थ्री रूट फाइव हो गया। ठीक है, तो यही चीज समझनी, ये सिंप्लीफाई हो चुका है, तो ये हमारा Pure Surd नहीं है। ये सिर्फ मैंने समझाने को आपको बताया था कि किसको हम Pure Surd बोलेंगे किसको नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये सिंप्लीफाई किया जा सकता है इसलिए pure surd under forty five pure surd नहीं है, और ये सब सिंप्लीफाई नहीं किया सकते तो ये सब हमारे Pure Surd है। I think आप समझ गए होंगे। अच्छा, Simple Surd में क्या होता था, उसमें Pure Surd भी हम लिख सकते हैं क्योंकि वन टर्म बस होना चाहिए, इससे मतलब नहीं है, और अंडर फोर्टी फाइव देखो यहाँ मैंने लिखा है वो भी लिख सकते हैं। इसमें दोनों तरीके के जो surds होते हैं वो बस एक चीज ध्यान रखना कि वो मोनोमियल ही होने चाहिए।